हे गाइस, देखो आज हम डिस्कस करने वाले हैं राकेश झुनझुनवाला के बारे में। देखो राकेश झुनझुनवाला ने एक छोटा सा स्टॉक खरीदा है जिसका शेयर का प्राइस लगभग थ्री हंड्रेड रुपीज़ के आसपास लाइफ टाइम हाई था, अभी लगभग वन हंड्रेड रुपीज़ के आसपास देखने को मिल रहा, कुछ हंड्रेड ट्वेंटी या थर्टी रुपीज़ के आसपास है। और ये स्टॉक राकेश झुनझुनवाला ने खरीदा और लगभग ये एक दिन पहले की बात है। और आज के डेट में जितने बड़े बड़े दिग्गज ब्रोकर हैं वो सभी यहाँ पर जो है बहुत बड़े बड़े टारगेट बता रहे हैं। क्यों? क्योंकि आपको पता है राकेश झुनझुनवाला ने पिछले लास्ट वर्किंग डे में खरीदा ही था और आज यहाँ पर जो है बड़े बड़े दिग्गज ब्रोकर ने बड़े बड़े टारगेट देना स्टार्ट कर दिए। और अगर आपके पास है तो बहुत अच्छी चीज़ है, अगर नहीं भी है तो मैं आपको बोलूँगा एक बार इसके बारे में नॉलेज ले लेना बहुत अच्छी चीज़ है, क्योंकि भाई स्टॉक मार्केट का मैं आपको बोलूँगा तो ये बिग बुल है भाई, याद रखो इनको सबसे पहले पता चलता है, या हम कुछ भी बोल सकते हैं भाई, ये मतलब ब्रिलियंट मैन है भाई, सबसे ज़्यादा जानकारी हम बोल सकते हैं कि राकेश झुनझुनवाला कोई है हमारे पूरे भारत में, याद रखो। पूछो क्यों? क्योंकि भाई इससे ज़्यादा पैसा किसी ने कमाया ही नहीं। अगर आपके पास इन्फॉर्मेशन है तो फिर पैसा भी तो दिखना चाहिए ना, है कि नहीं? उसी तरीके से राकेश झुनझुनवाला के जितने भी नॉलेज है हमें उन पे जो है थोड़ा बहुत ध्यान देना चाहिए और रिस्पेक्ट करना चाहिए। मैं ये नहीं बोल रहा हूँ कि आपको कॉपी करना चाहिए। देखो यहाँ बस यहाँ पर गूगल में मैंने ओपन किया, गूगल में मैंने कुछ टाइप भी नहीं किया, यहाँ पर देखो मैंने कुछ भी टाइप नहीं किया, बस थोड़ा सा स्क्रॉल करने से यहाँ पर बताया जा रहा है कि देख सकते हैं Rakesh Jhunjhunwala portfolio expert give buy call on तीस मेटल स्टॉक्स। तो हम इसके ऊपर क्लिक करेंगे और क्लिक करते ही आपको पता चल जाएगा यहाँ पर कि कौन से स्टॉक्स के बारे में ये डिस्कस कर रहे हैं। सही है, थोड़ा नीचे जाएंगे तो यहाँ पर आपको पता चलेगा ये कौन सी कंपनी है। राकेश झुनझुनवाला के पोर्टफोलियो में एक नया स्टॉक है जिस कंपनी का नाम है SAIL, steel authority of India. यहाँ पर जो है इनका टारगेट जो है रेज किया गया है। स्टील अथॉरिटी ऑफ इंडिया अभी अभी राकेश झुनझुनवाला ने खरीदा है, तो लगभग ये एक दो दिन पहले की बात बताई जा रही है। और इसका जो टारगेट अगर आप देखोगे तो लगभग अभी जो टारगेट दिया जा रहा है टू हंड्रेड रुपीज़। इससे पहले इस कंपनी का इतना लंबा टारगेट किसी ने नहीं दिया। क्यों? क्योंकि भाई ये स्टॉक ऑलरेडी सिक्स हंड्रेड परसेंट दौड़ चुका है। आप मानो या ना मानो सिक्स हंड्रेड परसेंट ये स्टॉक ऑलरेडी दौड़ चुका है। और इसके बावजूद राकेश झुनझुनवाला ने यहाँ देख सकते हैं स्टील अथॉरिटी ऑफ इंडिया को ख़रीदा। और यहाँ पर देख सकते हैं current market price for the target up यहाँ पर अप टू बताया जा रहा है लगभग टू हंड्रेड, जो कि, और ये भी बताया जा रहा है, देख सकते हैं, एक मिनट थोड़ा और ऊपर जाएंगे भाई, तो मीडियम टर्म के लिए देखो, मीडियम टर्म के लिए भाई ऐसा भी नहीं है कि लॉन्ग टर्म के लिए आपको बताया जा रहा। और ये स्टील बनाने वाली, स्टील आयरन का बनाने वाली कंपनी है, इस पर आप ध्यान दे सकते हो। तो ये है वो कंपनी, यहाँ पर देख सकते हैं लगभग अभी 127 के आसपास है। और पहले मैं आपको बता दूं पिछले एक साल में इस कंपनी ने काफ़ी बड़ा पाँच से छः सौ परसेंट ये स्टॉक दौड़ चुका है। ये स्टॉक के बारे में मैंने पहले आपको बता भी रखा हूँ। लगभग यहाँ पर देखेंगे तो काफ़ी अच्छा दौड़ चुका है यार स्टॉक, देख सकते हैं लगभग 550 60 स्टॉक से परसेंट से ज़्यादा दौड़ चुका है, 550 परसेंट। अब तो ये स्टॉक लगभग टू हंड्रेड रुपीज़ का टारगेट दिया जा रहा है। तो जिनके पास है मुबारक हो, आप ऐसे स्टॉक्स को होल्ड करके रख सकते हैं। लंबे समय में भी एक स्टॉक आपको काफ़ी अच्छा रिटर्न निकाल के देगा। और ये स्टॉक को हमारे पास लगभग डेढ़ साल पहले बताया गया था, जब लगभग ये थर्टी थर्टी फाइव रुपीज़ के आसपास चलता था तब, पहले, बहुत पहले की बात है। और यही केवल इन्फॉर्मेशन मैं आपको बताना चाहता था कि राकेश झुनझुनवाला के जो भी एक्टिविटीज़ हुई है उसके ऊपर सारे ब्रोकर, जो जितने भी बड़े बड़े दिग्गज ब्रोकर होते हैं उनका नज़र होता है। इसका लाइफ टाइम हाई दिखा दूँ तो यहाँ पर देख सकते हैं लाइफ टाइम हाई इसका लगभग थ्री हंड्रेड रुपीज़ के आसपास है, थ्री हंड्रेड के आसपास है। और अगर आप स्टॉक मार्केट में नए हो, अपने demat account वगैरह ओपन करना चाहते हो तो आप अपना demat account angel broking में ओपन कर सकते हो। नंबर वन स्टॉक ब्रोकरेज आपको देखने को मिल रहा है। आजकल के आप डेट में देख सकते हो कि angel broking का जो स्टॉक है किस कदर वो धूम मचा रहा है, मतलब daily twenty percent thirty percent, company का आईपीओ आते ही लगभग चार सौ परसेंट से भी ज़्यादा रिटर्न दे डाला, ये सोच लो। तो इसलिए मैं बोल रहा हूँ अच्छी जगह पर demat account ओपन करो तो ज़्यादा बेटर होगा। एंजल में देखो तो यहाँ पर आपको N S C, B S C, mutual fund सभी कुछ देखने को मिलता है, कोई टेंशन वाली बात नहीं है। और यहाँ पर जो जो चार्जेस वगैरह होता है वो demat account फ्री होता है, डिलीवरी चार्जेस फ्री होता है, केवल ट्वेंटी रुपीज़ लगता है, वो भी इंट्राडे में जो हर जगह देखने में लगता है। और यहाँ पर सभी चीज़ें आपको देखने को मिलती है। किसी अनजान जगह पर demat account ओपन मत करो, कार्वी ब्रोकेज जैसे लोग हो सकते हैं आपका पैसा लेके भाग जाए, और demat account भी जैसे लास्ट टाइम किया गया था, इसलिए बोलता हूँ। यहाँ पर देखो तो लगभग आपको ये वॉच लिस्ट बना के बताया जाता है, जिसमें आपको बताया जाता है ये long term, short term, intraday, future option, Nifty fifty, blue chip company, इस तरीके से आपको बताया जाता है। तो लोगों को पता चलता है कि मुझे कहाँ पैसा डालना है, लॉन्ग टर्म में, शॉर्ट टर्म में, निफ्टी फिफ्टी में, ब्लू चिप में, ऑप्शन में, फ्यूचर में या इंट्राडे में। तो इस तरीके से एक बेसिक नॉलेज आपको बताया जाता है हेल्प के थ्रू। तो डिस्क्रिप्शन में लिंक दिया गया है, जाके अपना demat account वगैरह ओपन कर सकते हैं।